Hello and welcome friends, स्वागत है आप सभी लोगों का और एक लाइव वीडियो में। यहाँ पर हम करने वाले हैं 25,000 की एक ही ट्रेड, विन हो या फिर लॉस हो। अगर हमारी ये ट्रेड लॉस हो जाती है तो हम इसका डबल करेंगे, क्योंकि हमें पता है एक ट्रेड लॉस हुई तो अगली हमारी आसानी से विन हो जाएगी, अगली भी लॉस हुई तो उससे अगली हम फिर से डबल कर देंगे और जो हमारा पिछला अमाउंट लॉस हुआ है वो भी हम रिकवर कर लेते हैं इसी तरीके से। लेकिन हमारी जो लॉस करने की जो एक परसेंटेज है वो काफ़ी लो है, हम बहुत कम ट्रेड लॉस करते हैं। तो यहाँ पर आपने देखना है कि किस तरीके से मैं ट्रेड कर रहा हूँ, आप लोगों को भी सीखने का बहुत बढ़िया मौका है। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा वेट किया है, थोड़ा सा वेट हम यहाँ पर कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि अगर मार्केट नीचे आई तो ऊपर की ओर जाना है, ऊपर गई तो ऊपर से नीचे की ओर जाना है। थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा। मार्केट नीचे की ओर आ रही है बड़ी तेज़ी से। यहाँ पर अभी मार्केट टच करती है या फिर नहीं, ये हमने काफ़ी गौर से देखना है। उसी बेस पर हम यहाँ पर ट्रेड करने वाले हैं। तो थोड़ा सा वेट करना होगा, सब्र शांति इसके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। यहाँ पर देखिए पीछे तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। यहाँ पर पहली बार मार्केट नीचे की ओर आई है इतनी, तो देखते हैं क्या कुछ हो पाता है यहाँ से। हमारी यहाँ पर जो ये वाली कैंडल है वो बनेगी, ग्रीन कैंडल बनेगी यहाँ से। क्यों बनेगी, कैसे बनेगी, क्या कुछ है इसके पीछे रीज़न, वो हम वीडियो के लास्ट में आपको बताते हैं क्यों हमने यहाँ से ट्रेड ली है। एक बार क्या करना है, हमने इस ट्रेड को विन होते हुए देखना है। तो यहाँ पर थोड़े से सेकंड बाकी है, एक बार इस ट्रेड को विन होने दीजिए, मैं आपको इसके पीछे की जानकारी दूंगा कि ये कैंडल यहाँ पर क्यों बनी है और किस तरीके से हमने ये ट्रेड ली है। तो थोड़े से सेकंड्स बचे हैं, ये देखिए हो गई और 46,000 का हमें प्रॉफिट भी यहाँ पर हो चुका है। तो अब हमने क्या करना है, इसको एनालाइज करना है क्यों ये कैंडल यहाँ पर बनी है, कितनी बड़ी कैंडल बनी है, क्यों बनी है ये कैंडल। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए एक एस एन आर लाइन लगी हुई है यहाँ पर, ये मेरे मुझसे गलत हो गया, इस तरीके से यहाँ पर एक लाइन बनी हुई है इस तरीके से। तो ये देखिए यहाँ पर इसका ब्रेकआउट हुआ था, कितनी रेड कैंडल्स आई थी इसका, इसने ब्रेकआउट किया, लेकिन फिर इसने ऊपर की ओर ब्रेकआउट किया, लेकिन जो ये वाली कैंडल है यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस का काम किया है, यहाँ पर ऊपर वाले ने इसने सपोर्ट का काम किया है, नीचे आई फिर ऊपर गई, फिर से यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस सपोर्ट का काम इसने किया है। और इसके बाद मैंने तुरंत इसके बाद इस ट्रेड पर मैंने एक ट्रेड ले ली है। तो ये वाली कैंडल देखिए कितनी स्ट्रॉन्ग कैंडल आई है, ग्रीन कैंडल कितनी बड़ी कैंडल आई है ऊपर की ओर। तो इसका मतलब यही है क्योंकि यहाँ पर एक सपोर्ट थी और ऊपर से जब नीचे आई तो इसकी विक देखिए नीचे की ओर आई थी, लेकिन इसने इसको वापस ऊपर की ओर भेजा है। तो इसलिए जो रीज़न है इसके पीछे वो ये था कि यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जिसने कि हमें विन करवाया है। तो ये थी strategy. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो टेलीग्राम ग्रुप को भी हमारे ज्वाइन कीजिए और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.